गुड मॉर्निंग इंडिया तो आज की रेसिपी है वेज अंडा करी। तो मेरे स्टाइल पर, प्रियंका के स्टाइल पर खाते हैं और welcome Miss.Priyanka Fauji family यानी कि मेरे चैनल पर। और आज अंडा करी मेरे स्टाइल पर बनाइएगा। तो चलते हैं, बनाते हैं। तो इसके लिए लेंगे पनीर, फ्रेश फ्रेश पनीर। तो मैंने यहाँ लिया है 200 ग्राम पनीर और पनीर को मिक्सी में डाल करके अच्छे से ब्लेंड कर लेना है, पूरा एकदम पेस्ट बना लेना है। हाँ, और इसके बाद मैं जब इसको पेस्ट बना लूँगी तो इसके बाद मैं आधे से थोड़ा सा कम अलग निकाल के रख दूँगी और आधा मिक्सी के जार पर ही पड़ा रहेगा। उस पर डालूँगी मैं तीन पीस आलू। तो तीन मीडियम आलू डाल लिए हैं और ये है चार लोगों के लिए। जी हाँ, अंडा करी की जो सब्ज़ी बनेगी तो वो चार लोगों के लिए बनेगी। तो आलू डाल लेना है, उसमें थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी लाल मिर्च, नमक स्वाद अनुसार, और उसको मैंने ऐसे मिक्सी में पीस लिया है। हाँ, थोड़ा सा आलू आलू बिल्कुल भी गांठें नहीं होनी चाहिए। और जो ये आलू और पनीर का जो ये ग्रेवी तैयार की है, सॉरी बैटर जो तैयार किया है, थोड़ा सा पतला हो गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है, पनीर में मॉइस्चर ज़्यादा होता है या आलू मतलब कि पुराना है तो ऐसा हो गया। तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर डालने से इसकी थिकनेस ठीक हो जाएगी। अभी जो मैंने निकाल कर पनीर अलग से रखा था उसमें हल्दी डालेंगे, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी मिर्च। क्यों हमें ये येलो कलर का बनाना है इसलिए इसमें हल्दी डालना है। येलो कलर का इसलिए बनाएँगे कि अंडे की जो बीच में जर्दी होगी ना वो येलो कलर की होती है ना। तो ये देखिए मैंने जो वाइट वाला बैटर लिया है उसमें उसकी छोटी सी लोई में थोड़ी सी पूड़ी जैसी बनाते हैं ना, उसके अंदर फीलिंग डालते हैं ना, तो ऐसे ही बनाया है। और अंडे का शेप देके उसको हाथों से सेट कर दिया है और ये देखिए पका लिया है। अब ये एक अंडा तैयार हो गया है। तो ये देखिए मैं कैसे बनाऊँगी ये तो आपको पता चल जाएगा और आप भी इजीली बना लोगे। जैसे कि हम लोग आलू भर के बनाते हैं ना, आलू का पराठा वगैरह बनाते हैं तो लोई लेते हैं, फिर उसकी छोटी सी रोटी बना लेते हैं, मतलब कि ऐसे जैसे फैला लेते हैं। और इसके अंदर एक थोड़ा सा पनीर का जो बैटर है इसको लेंगे और इसको थोड़ा सा गोल करेंगे, है ना। तो गोल करके इसके अंदर डाल देंगे और इसको अंडे का शेप में बिल्कुल तैयार कर लेना है। तो अंडे का शेप दे देना है और हाथ में ऑयल लगाते रहना। थोड़ा सा ऑयल लगा लोगे ना तो चिपचिपाहट नहीं होगी। तो बीच-बीच में हाथ में सरसों का तेल, रिफाइंड जो भी यूज़ करो। और मैं तो सारा चीज़ यहाँ सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सरसों का तेल मेरे पास जो है बहुत ही फ्रेश एकदम प्योर है। मैं घर पे ही इसको बनवाती हूँ, सॉरी मेरी माँ बनवाती है। तो मेरी मम्मी कानपुर से मुझे भेजती है यहाँ, और आप तो जानते हो कि मैं लखनऊ में रहती हूँ, तो घर का ही ऑयल आता है मेरे लिए। मेरी मम्मी मुझे बना करके भेजती एकदम फ्रेश सरसों का तेल।
तो मैं सारा कुछ सरसों के तेल पे बनाती हूँ। तो ये देखिए दो अंडे तैयार हो गए हैं और अभी बना लेंगे, सारे अंडे बन के तैयार हो जाएँगे। और फिर इनको बढ़िया से काट देंगे बीच से, तो दो पीस में इनको काट लेना है। हाँ, और काटने के बाद इनको साइड पे रख देना है। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा मेरा YouTube channel Miss Priyanka Fauji family. देखिए अंडे ना लगभग बन के तैयार हो गए हैं। तो अंडे लगभग बन के तैयार हो गए हैं और आज हम एक मतलब नए विषय या नए टॉपिक पर बात करते हैं। तो वो टॉपिक है दहेज प्रथा। मुझे ना दहेज लेना देना बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं बिल्कुल विरुद्ध दहेज प्रथा की। तो कौन-कौन है जो दहेज प्रथा के विरुद्ध है और सब लोग आवाज़ उठाना चाहते हैं, तो क्यों ना हम मिल कर के ना, जैसे कि ये वीडियो वगैरह डालते हैं, ऑनलाइन चैटिंग करते हैं, तो एक इसकी मुहिम चलाते हैं ना कि सब अपने अपने विचार दहेज प्रथा के प्रति रखते हैं, जागरूक करने की कोशिश करते हैं। जो न्यू न्यू लोग हैं ना, न्यू जनरेशन है ना, तो सभी मिलकर ना दहेज प्रथा के प्रति एक अलग ही आवाज़ बुलंद करना चाहते हैं। सो प्लीज़ अगर आप मेरी इस बात पर सहमत हैं ना और अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो मुझे एक कमेंट ज़रूर करेंगे, और क्योंकि ये कमेंट सिर्फ दहेज प्रथा के विरुद्ध ही होना चाहिए, तो आप मेरे लिए भी कमेंट कर सकते हो, लेकिन दहेज प्रथा के लिए ज़रूर करिए, ज़रूर इसके लिए आवाज़ उठाइए, क्योंकि बहुत ही बुरी चीज़ है। तो देखते हैं कौन-कौन इस पे जुड़ेगा और कौन-कौन करे कमेंट करेगा। तो कौन-कौन कमेंट करता है। तो देखिए अंडे सब बन के लगभग तैयार हो गए हैं और अब हम तैयारी करेंगे ग्रेवी की। तो ये देखिए अंडे पूरे बना बन चुके हैं। अभी मैं एक कढ़ाई लूँगी, कढ़ाई पे थोड़ा सा तेल डालूँगी, इस पर खड़ा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा हींग डाल के पका लेना है। इसके बाद मैंने डाला धनिया पाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला, थोड़ा सा सब्जी मसाला, थोड़ा सा पाव भाजी मसाला, जितने मसाले पड़े हो ना डाल दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सभी को डाल दीजिए और थोड़ा सा पका लीजिए। पकाने के बाद तो इसमें थोड़ी सी डालेंगे ना हम आ, प्याज का पेस्ट, अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, और इसके बाद डालेंगे हम टमाटर प्यूरी जो घर पे बनाई हुई। और इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट मुझे बहुत पसंद है मैगी मसाला, सो बड़ा यम्मी सा फ्लेवर आता है। तो ये देखिए सारी चीज़ें पका लेंगे। हाँ, इसमें कस्तूरी मेथी डालनी है। सो मेरा वीडियो थोड़ा सा <clears throat> स्किप हो गया है कस्तूरी मेथी का। सो कस्तूरी मेथी भी इसमें ऐड करनी है। और इसमें थोड़ा सा आपके पास मलाई हो तो मलाई भी डाल लीजिएगा, बटर भी डाल लीजिएगा, अगर नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैंने तो इस पर लास्ट में मावा डाला हुआ है क्योंकि मेरे पास अभी मलाई नहीं थी, तो थोड़ा सा इसमें डालूँगी टमाटो सॉस, थोड़ा सा चिली सॉस।
और सभी को अच्छे से पका लेना है। अभी थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया और जो मैंने बनाया हुआ था ना पेस्ट तो वो थोड़ा सा मिक्सी पे लगा था तो उसी को धुल के उस पर डाल दिया है। ये है पिसा हुआ ब्रेड। ब्रेड को अच्छे से मिक्सी से पीस लेना है। आप चाहो पानी डाल के पीस सकते हो या फिर ऐसे ही पीस सकते हो। तो ये तैयार हो गया लगभग। अभी मैं इसमें ऐड करूँगी दही। सो दही मैंने लिया है। मीडियम, ज़्यादा खट्टा नहीं लिया, मीडियम लिया है क्योंकि टमाटर मैंने पहले से डाला हुआ है पीस के तो थोड़ा सा खट, खटाई आ ही गई है। सो मैं इस पर डालूँगी आधा कप से थोड़ा ज़्यादा दही। तो ये देखिए, दही डाल लेना है। अभी मैंने नमक नहीं डालना। तो एक चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा कि जब तक सब्ज़ी में दही अगर ऐड करते हैं ना तो पहले से नमक नहीं डालते, क्योंकि अगर नमक पहले से डाल देंगे ना तो जब बाद में दही डालेंगे वो फट जाएगा, वो पीस पीस सा हो जाएगा। तो बिल्कुल नहीं डालना है। नमक हमेशा दही जिस चीज़ में ऐड करते हैं तो नमक हमेशा तब डालते हैं जब वो ग्रेवी लगभग दही की पक जाती है। दही थोड़ी देर पकने के बाद डालते हैं। तो ये देखिए तो मैंने पानी थोड़ा सा और ऐड कर दिया है और कितनी थिक और कितनी अच्छी ग्रेवी तैयार हो गई है। अभी लास्ट है, एंड है, तो इस पर थोड़ा सा डाल लेंगे हम कद्दूकस करी इसमें मावा। तो मेरे पास इस समय क्रीम नहीं थी तो मैंने मावा ऐड कर लिया, मेरे पास मावा रखा था। आप क्रीम डाल सकते हो, मावा डाल सकते हो। सो डालोगे ना सब्ज़ी, अगर नहीं है तो काजू का पेस्ट भी थोड़ा सा बना के डाल सकते हो। तो ये देखिए बन के तैयार हुई। मावा बनने के बाद दो मिनट मैंने पका लिया ढक के। अब ये बन के पूरी तरह से तैयार हो गई है। तो कस्तूरी मेथी मैंने मिस कर दी है वीडियो में, जो कि मैंने डाली है। तो ये देखिए मैंने अंडा इस पर डाल दिए। अभी कितना टेस्टी लग रहा है, तो बहुत यम्मी सा है, बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी ग्रेवी बनती है इसकी। सो प्लीज़ ट्राई करिएगा। और बहुत ही यम्मी सी, बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी है। वेज लोगों के लिए जिनको अंडा नहीं खाते हैं और अंडा खाने का मन है तो ज़रूर ट्राई करिएगा।
और।
दहेज प्रथा के प्रति आपकी क्या क्या राय है, इसका मैं कमेंट बॉक्स पर वेट करूँगी। आप लोग क्या क्या बोलते हो, सो प्लीज़ ज़रूर अपनी राय रखिएगा। और मुझे तो ये पसंद नहीं है इसलिए मैं बोल रही हूँ और सबसे बोल रही हूँ कि सब लोग इसके प्रति, इसके ख़िलाफ़ खड़े होइए। सो प्लीज़ ज़रूर बोलिएगा। तो मैं वेट करूँगी और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। तब तक के लिए बाय बाय।